नमस्ते दोस्तों मेरे यूटूब चैनल में आपका पहुत पहुत स्वागत है दोस्तों आज मैं लेकर आई हूँ आपको अपने गार्डन में मेरा छोटा सा गार्डन है बहुत ही प्यारा है सबका गार्डन प्यारा होता है तरह से मेरा भी है तो आज मैं बताने चारें दोस लूँको 6. कisches मैं शब्लें पहल मैं बताती हूं आपने इस पोदे के बारे में देखिए नाम तो कुछ पोद का मुझे पता है ज्यादतर का नहीं पता है तो आप देखकर पहचान सकते हैं क्योंकि अभी लोग को नाम नहीं पता हो उता है तो कुछ पोद का ही पता है तो यह देखे यह भी बहुत अच्छा पोधा है बहुत ही मला उनकल रहता है इस की इस तरह से बीन निकल रही है भड़ा रही है दिवालों पे चोड बढ़ जाती है कहीं भी कर दो खुड़ पती देखियों कश्थ एके जाती है लूपरम YO इसकी बेल और यहां से यह कहीं से भी आप लगा दीजे दीखे यह जहां से यह पोई पोधा नहीं है लेकिन इस पूल जैसे दिख रहा है यह है तिल का पोधा तिल जो जिसका लड़ू बनता ए उसका ही पोधा होता है ने पोधा है इसमें से फूल खिलेगा यहांसे ऴंधर तो यह जोड़ ऊछा है यहांसे दोटा होगा और इसमें से तिल निकलेगा ज्यादा ज्यादा ख्यटी और फोट है चोटा है वास यह अर यह देखिए यह हैं यह भी सो ब्लांट है इसमें थोड़ा कीड़े लग गए है जिससे इसकी पतियों को नो नखा लिया है और यह भी कटिंग के बुरह जाता है व्हूस्तों बहुत असानी से यहां पर देखिए मैंने इसको कटिंग से इसकी तोड़ कर लगा दीजिए बिल्कु सूखने का कोई चांस नहीं कि यह सूखे लग जाएगा वर्सात का मौसम चल रहा है देखिए पानी पड़ा हुआ है इस पोदा बहुत असानी से पकड़ लेता है यह देखिए लक्षमन बूटी यह तो बहुत असानी से अभी को पता है ह हो जाती है गुरू कि कटिंग से ही और यह वाला मैंने लगाया है इसमें से इसका है यह कटिंग से होती है कि नहीं होती है यह नहीं मुझे पता मैंने इसे एक छोटे से पौधे से लगाया था इसका और पौधा यहां पे निकला हुआ है जड़ के पास देख सकते हैं आप उसके बास यह भी कटिंग से ग्रूह होने वाला ही है और देहें पथल चट्टा जिसे ऑसधी भी इस्तिमाल किया जाता है वह वाला है फूल-बीश हमें बहुस अधिलता है और ये भी कटिंग से और इसके पत्टे से निकलता है यहां पत्ते को रख दीजे तो यहां से नहें मैं घ् Chaseg लोगाई लोगा है रानी거든 यहां पर देगे जाने हो आगे लिखते हैं हमुआन यहां पर विखाले आगाई। भीत masih टेपागता जरीगे खेंगानी करणी से पूरे पर हुआ होध्टेनटिक नहीं बीखते हैं। पड़ता है कभी-कभी तो यहां पर भी यह सूखा था देखने वाला पकड़ लिया है गुल्डाव दे यहां पर देखिए यह हम देख्षमिन बूटी यहां पर समी का प्लांट जो पूजा होती है इसको तो हमने नर्शरी स्करिद कर लगाया था यहां पर मैंने दूरवा उगाई हुई है दूरवा के विसे में और सारी जानकारी चाहिए ताप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं मैंने वहां पर बहुत अच्छे तरह से बताय दूरवा का इस्तेमाल होता है और सधी में पूजा में तो सभी लोग जानते ही हैं नमरे भारत में इसका दूरवा का बहुत ही महत्वा है और यह देखिए नेक प्लांट बहुत ही असानी से कटिंग से ग्रो हो जाता है इसकी इतनी कटिंग आप लगा दीए यहां से काट कर टुकड़े तुक्ड़े में लगाएंगे तो उसमें रूट निकलाती है तुक्राइब होता है इसके बाद ही आ गया गुलाब का पॉधाब है बहुत असानी से कटिंग से ग्रो हो जाताए अब जब सभी जानते हैं अब आर साथ के मौसम में तो बहुत असानी से जाएगा आपने आप देखिए इसमें कलिया लगी हुई है कि देखिए एक वहां पे है नीचे थोड़ी बड़ी कलिया और एक कली यहां पे भी है कि देखिए यह पोधा भी हो जाता है आसानी से कटिंग से ग्रोव मैंने सारे कटिंग से ही उगाय हुए है इसकी मैंने एक छोड़ी सी जड़ा लगाई थी यहां से इस तरह की इस तरह की है है तो उससे मेंने से उगाया था कि वह था कि ए वहता संसर लगता है तो पर देखिए जिससे मेंने कटिंग लगाई थी वह जो है में बोधा यहां पर है इसकी में दखा दूती हो आपको यहां पे यह जड़ इसी से मैंने लगाया यह चल रहा है पिछले साल का है तो दोस्तों आपको यह जानकारी कैसे लगी मेरे कीचा वह गार्डन का तूर कैसा लगा आप कमेंट में बताइए अगर अच्छा लगा तो मुझे बताइए मैं इस तरह की और सारी वीडियो बनाकर आपको दिखाऊंग क्योंकि मुझे गार्डनिंग करना पसंद है थोड़ा साव करती हूं थोड़ा वही आपके साथ सेर करती हूं वह बहुत से लोगों को ज्यादा ज्यादा सोक होता है तो मैंने आपको दिखाया आप इसमें क्या चेंज चाहते हैं वह भी बता सकते हैं वीडियो दिखने के आपका बहुत पुर्धनिवाद दोस्तों